Light with the wavelength 4000 pm. Pm का मतलब होता है पिकोमीटर और पिको मतलब होता है 10 to the power minus twelve metres. What is the number of photons of light, कितने फोटॉन्स या क्वांटम चाहिए होंगे इतनी वेवलेंथ के ताकि हमें वन जूल ऑफ energy मिले। इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें प्लैंक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल करना होगा और प्लैंक्स फॉर्मूले के हिसाब से अगर n photons हैं हमारे पास तो उनकी जो energy होती है वो होती है E is equal to n into h nu. ये h nu एक फोटोन की energy होती है और अगर n photons हैं तो उनकी energy होगी n into h nu, where h is Planck's constant and nu is the frequency. Frequency को मैं c बाय लैम्डा लिख सकता हूँ, तो इसलिए ये एक्सप्रेशन बनता है n into h c by lambda. कारण क्यों है ऐसा लिखने का, क्योंकि हमें उसने वेवलेंथ दिया है, ये इसलिए हमने इस फॉर्मूले को इस फॉर्म में लिख लिया है। मुझे उसने पूछा है कितने फोटॉन्स चाहिए, तो इस इक्वेशन को मैं एक सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, n को एक तरफ ले आता हूँ और ला करके मैं देखता हूँ कि n is equal to E into lambda by h c. Lambda ऊपर चला गया, एच सी नीचे आ गया, तो n is equal to E into lambda by h c, ये मेरा फॉर्मूला है। और जब भी एग्जाम में आए तो कोशिश करें कि सबसे पहले एक एक्सप्रेशन खुद ही डिराइव कर लें जैसे मैंने किया है, और साथ में ये भी लिख दें कि एक्सप्रेशन में जो जो चीज़ इस्तेमाल हुई है उनके या तो मीनिंग एक एक करके लिख दें, एच को लिखें Planck's constant, c speed of light, lambda wavelength, nu frequency, या तो ऐसा लिख दें, या एक लाइन ये भी सफिशिएंट रहती है मीन एज यूजुअल। ये लाइंस अगर लिखी होंगी तो आपके मार्क्स मिलते हैं, नहीं तो कई टीचर मार्क्स काट लेते हैं। अगर आप ये नहीं लिखेंगे और सिर्फ ये लिख देंगे, कुछ टीचर मार्क्स काट लेते हैं और काटने भी चाहिए क्योंकि बच्चे को ये बताना पड़ेगा कि ये हैं क्या क्या। अगर ये लिख देते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपको क्लियर है और आप जो बात कह रहे हो वो यही है कि एच सी लैम्डा न्यू वैसा है जैसा कि हम यूजुअली इसको समझते हैं। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि जो हमने फॉर्मूला निकाला है एन का, उसमें एक एक करके वैल्यूज डाल देते हैं। Lambda is 4000 picometre, pico मतलब ten to the power minus twelve, four thousand into ten to the power minus twelve metres lambda डालिए। Speed of light is three into ten to the power eight metres per second. इसे भी याद रखें क्योंकि ये याद रखना आपको पड़ेगा, एग्जाम में कई बार नहीं भी दिया होता। H is equal to six point six into ten to the power minus thirty four joule second, सबके यूनिट साथ लिखें, ये बहुत ज़रूरी होता है। और energy जो हमें मांगी गई है वो मांगी गई है एक जूल। तो ये सारी चीज़ें अगर मैं सब्सटीट्यूट करता हूँ तो मेरे पास n आ जाता है one into four thousand picometres divided by six point six और थ्री, और इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूँ, कैलकुलेट करता हूँ तो two point zero two into ten to the power sixteen photons ये मेरे पास आ जाते हैं। तो इस तरह ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, लेकिन इसमें कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। पहले एक्सप्रेशन डिराइव करें, फिर ये बताएं क्या है, फिर वैल्यू सब्सटीट्यूट करें, फिर आंसर बताएं, और आंसर में भी यूनिट साथ जरूर लिखें कि आपने क्या कैलकुलेट करके बताया है। अगर मेरा यह वीडियो चैनल आपको पसंद आता है तो कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इससे मुझे बहुत फ़ायदा होता है। Thank you.